वीकली का एनालिसिस करते हैं अपकमिंग वीक के लिए जो मार्केट में होने वाला कि क्या होगा, ठीक है। आज मैंने जो बोला था कि मतलब कल एनालिसिस करके बोला कि nifty, bank nifty, फिर nifty आपका नेगेटिव टू साइडवेज रहेगा। अभी तक तो वो वैसा ही है, मतलब नेगेटिव टू साइडवेज है, क्योंकि एक मूवमेंट आने के बाद प्राइस पॉज करता है, रुकता है, थोड़ा कंसोलिडेट करता है, उसके बाद फ्रेश एक नई जर्नी स्टार्ट कर देता है। तो वीकली के चार्ट पे अगर आपको देखोगे तो अगेन मैं आपको दिखाता हूँ, वीकली के चार्ट पे वीकली के अकॉर्डिंग कुछ भी प्राइस के अंदर ऐसा नहीं है कि जो कि nifty को वीकली में रोक सके। एंड ये वीक की जो क्लोजिंग आ रही है, ये जो क्लोजिंग आ रही है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग है, मतलब ये एक जोन था, ठीक है। इसके बाद ये आपको थोड़ा सा उसको मैं और अच्छे से समझाता हूँ कि प्राइस वीकली के अंदर जहां पे एक लाइफ टाइम हाई दिया था, ये जोन जो nifty में मैंने बताया था ना, इस जोन पे प्राइस वापस ऊपर जाने की कोशिश करी, लेकिन यहां से गया नहीं, नीचे आ गया। तो अगेन आपका प्राइस उस जोन के अंदर क्लोज होगा। It means जब भी डिप मिले आपको इसको लॉन्ग कर सकते हो। nifty जो आपका bank nifty का 53,000 प्लस का टारगेट अभी अराउंड कितना चल, fifty, fifty one thousand nine hundred के अराउंड चल रहा है, ठीक है। तो हर डिप में ये बाई ही बनेगा, हर डिप में तो आपका अराउंड 53,000 प्लस का उसके ऊपर का भी टारगेट हो सकता है, जिसमें आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक ये सब ज्यादा भागेंगे। थोड़ा सा लेवल वाइज अगर हम मार्क करें आपका लेवल वाइज, तो आपका जो प्राइस का जो ओरिजिन है, जहां से इस वीक ये उठा है ट्रेप करके, तो ये आपका एक ओरिजिन है। मुझे लगता नहीं कि इस ओरिजिन में जब तक कुछ इंटरनेशनली कुछ घटे ना तब तक इस जोन में आना चाहिए। वीकली के अंदर थोड़ा सा डेली को समझते हैं, तो डेली का ये ओरिजिन था, उसके बाद प्राइस फिर यहाँ पे कंसोलिडेट करके गया, वहां से फिर प्राइस ने एक जोन बना दिया। इंपॉर्टेंट क्या है, ये जो जितना भी कंसोलिडेशन है, ये तो मैंने आपको जोन दिखा दिया, जितना भी आपके प्राइस के अंदर कंसोलिडेशन है, ये इस रेंज की हाईएस्ट क्लोजिंग अगर आप देखोगे तो आपकी प्राइस की ये, तो कंटिन्यूअसली कल उसके ऊपर क्लोज किया मार्केट ने, एंड आज फिर चाहे मार्केट आपका नेगेटिव टू साइडवेज है, लेकिन फिर भी ये बाइंग ही है, फिर भी ये बाइंग है। और डेली के अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे इस जोन से पहले ये एक आपको लगेगा कि फ्रेश है, बट ट्रेंड कंटिन्यूअसली अप है, तो इसको ये जोन तोड़ देना चाहिए, मींस प्राइस को एक लाइफ टाइम हाई दे देना चाहिए bank nifty को आने वाले दिनों में, आने वाले वीक्स के अंदर। तो nifty को, सॉरी आपका bank nifty को आपका नेगेटिव ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट होने के बाद प्राइस ने क्या किया है, ब्रेकआउट तो ये यही हो चुका था, और मैंने हमेशा एक चीज बोली है कि जब नेगेटिव टू साइडवेज या फिर पॉजिटिव टू साइडवेज जब मार्केट हो, जो कि आज आपके लिए रिकॉर्ड किया वो पब्लिश हो जाएगा, उसमें जब भी प्राइस फ्लैट हो जाए, ठीक है, उसके बाद एक बड़ा मूवमेंट आएगा। तो प्राइस इस लेवल पे एक फ्लैट हो गया, तो जैसे इस लेवल पे भी प्राइस आपका फ्लैट हुआ था तो bank nifty में आपको एक बड़ा मूवमेंट मिला था, ठीक है। अब इस ये प्राइस में कंसोलिडेशन के बाद उस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट हो चुका है, ब्रेकआउट के बाद प्राइस इसके ऊपर, तो शायद आपकी क्लोजिंग आज यही आ जानी चाहिए, यही क्लोजिंग आते it mean strongly bank Nifty positive, every dip is buy buy a positive, मतलब हर एक 25 मिनट का जोन, हर एक 25 मिनट का जोन, हर एक 125 मिनट का जोन अगले वीक Every dip is buy opportunity means आपको हर 25 मिनट के जोन के अंदर स्ट्रांगली बाई कर सकते हैं, अपना रिस्क मैनेजमेंट मनी मैनेजमेंट को फॉलो करते हुए। जब भी प्रीवियस वेव का हाई टूट जाए तब नहीं करना है, जब डिप लगाए तब करना है। क्लियर है? मतलब आ, कोई भी आ, वेव का हाई टूट जाएगा, मतलब price as a wave travel करके चला जाएगा, कोई तब कर लेगा तो फंस जाएगा, तो वो अलग बात है ना, तो आपका लॉस भी तो उतना बड़ा होगा। पर ट्रेड आपका रिस्क भी मैनेज करके रखना है। तो फोर आवर के अकॉर्डिंग आप देखोगे तो प्राइस के अंदर कोई भी जोन नहीं है इससे पहले, फिफ्टी थ्री थाउजेंड से पहले। फिफ्टी थ्री थाउजेंड वाला जोन मुझे लगता है कि आराम से टूट जाएगा। रीजन यही है, रीजन इसका जो है वो यही है कि प्राइस का ट्रेंड जो है वो वीकली के अंदर कंटिन्यूसली अप ट्रेंड है। तो जब वीकली का ट्रेंड अप ट्रेंड है तो फोर आवर के जोन की कोई भी स्ट्रेंथ नहीं होती है, वो रिएक्ट करेगा, रजिस्ट नहीं करेगा। तो फोर आवर की कोई स्ट्रेंथ नहीं है, तो हो सकता है अपकमिंग वीक में ही आपका मार्केट मंडे ट्यूसडे कंसोलिडेट करे या फिर मंडे ट्यूसडे से मूव करना स्टार्ट करे, तो fifty three thousand plus bank nifty के टारगेट, और हो सकता है उसके बाद निकले तो फिफ्टी फाइव थाउजेंड भी bank nifty जा सकता है, क्योंकि बैंक थोड़े अच्छे दिख रहे हैं, एचडीएफसी बैंक भी अच्छा दिख रहा है। ओके, आपका four R to four R अगर आप देखोगे तो ये जो जहां पे प्राइस अभी चल रहा है, मैं आपको दिखाऊं, ये प्राइस यही आपके लिए मंडे के लिए एक जोन हो जाएगा। ये जो आपका वीक ऊपर की साइड वीक एंड नीचे की साइड वीक, इस जोन, ये जोन एक बाइंग जोन है और यहाँ पे लोअर टाइम फ्रेम में एक्यूमुलेट करके पंद्रह मिनट या पच्चीस मिनट में एक लॉन्ग पोजीशन ऊपर की साइड बनाई जा सकती है। तो उसके अकॉर्डिंग आप करिए। bank nifty स्ट्रांगली मेरे साइड से रिकमेंडेड है अगले वीक के लिए, स्ट्रॉन्ग बाइंग है, ठीक है। सस्टेन होना चाहिए, ये वाला जो लो है ये लो के नीचे क्लोज नहीं होना चाहिए, फिफ्टी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक है। फिफ्टी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के भी नीचे आ गया तो कोई इश्यू नहीं है, वापस आपका ये जोन है फिफ्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड, फिर आपका नीचे की साइड ये हो जाएगा। मीन्स किसी दिन इंट्राडे में अगर मान लीजिए कुछ अनएक्सपेक्टेड हो गया, विक चली गई और प्राइस वहां से उठ जाएगा, बट ऐसा दिक्कत नहीं है, प्राइस कंटिन्यूसली हायर हायर के फॉर्म में, फॉर्मेशन में ये जोन भी टेस्टेड हो गया, ये भी टेस्टेड हो गया। अब एक नई जर्नी इसकी स्टार्ट होने वाली है अराउंड fifty three thousand and fifty five thousand, ठीक है। अब bank nifty की लाइफ टाइम हाई की बारी है, bank nifty जल्दी पहुंच जाएगा। nifty क्या है, nifty जो चल रहा है वही चलेगा। मीन्स आपका दिल्ली में आप देखोगे, मैंने आज बोला नेगेटिव टू साइडवेज है, तो प्राइस प्रीवियस वेव का जो हाई ब्रेक करने के बाद उस जोन के अंदर आया, क्लोज नहीं दिया, बैलेंस हुआ, मीन्स जो चल रहा है वही चलेगा। ये कंटिन्यूसली आराम से ऊपर जा सकता है। Every dip is buy opportunity. Bank Nifty ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, फिन nifty भी near by life time high के आसपास ही है। तो इंपॉर्टेंट आपको नेक्स्ट वीक जो देखना है, तो मुझे लगता है कि bank nifty की एक बड़ी जब कैंडल बनेगी तो फिन nifty को भी साथ देना। फिन, फिन, फिन nifty जो है आपका एक बड़ी ग्रीन कैंडल एक्सपेक्टेड है अगले वीक या फिर उससे अगले वीक। तो every dip is buy opportunity, और ये भी आपका एक अच्छा जोन है। अगर यहाँ पे गलती से दिल्ली में आता है तो अराउंड आप देखोगे twenty three thousand seven fifty से लेकर के आपका लेवल है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव फिफ्टी, मतलब दो सौ पॉइंट की रेंज है, जहां से एक वीकली का एक डायरेक्शनल अच्छा मूव मिल सकता है। क्लियर है सभी को?
जो अच्छा मुझे लग रहा है, अच्छा मुझे लग रहा है कि एचडीएफसी बैंक एक अच्छा जा सकता है, ठीक है, क्योंकि एचडीएफसी बैंक का अगर आप चार्ट देखोगे तो इस रेंज का, रेंज के ऊपर क्लोजिंग हुई और कल मैंने बताया था ये कैंडल को डिफेंड करेगा तो एचडीएफसी बैंक का बहुत अच्छा एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है और ये एचडीएफसी बैंक अगले वीक फिन nifty और bank nifty को अच्छा ऊपर लेके जा सकता है। आईसीआईसीआई बैंक में देखोगे तो मैंने मॉर्निंग में ही सब लोगों को बता दिया था कि आपका 1535 से 1540 पब्लिक वाले टेलीग्राम ग्रुप में लिखा हुआ ना कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए अच्छा है, और आईसीआईसीआई बैंक ने वही देखिए आज इसका लो जो है आपका वन टू फोर टू, बारह सौ बयालीस, बारह सौ बयालीस से अभी कितना चल रहा है 1255 के अराउंड, मतलब एक परसेंट वहां से निकल गया है, ठीक है। कैनफिन होम तो खैर पांच परसेंट निकल गया। तो मेरे को एचडीएफसी बैंक अच्छा दिखता है, आईसीआईसीआई बैंक मुझे अच्छा दिखता है, कैनफिन होम अच्छा है, टाटा स्टील आपका लोन के लिए अच्छा है, क्रॉम्पटन का नीचे का लेवल, क्रॉम्पटन का आपका अगर मैं देखूं तो 435 430 का लेवल है, ये मुझे अच्छे दिख रहे हैं आज आपका एचडीएफसी बैंक, आईसीआईसीआई बैंक और।